चाहिए का कुछ भी नहीं चाहिए की दूशी साधी का सज जानकर आप भी हो जाएंगे हैरान और साथे आपको राजुदीदी की साधी की सारी फोडोज और वीडियो दिखाने वाले हैं अगर आप भी करते हैं राजुदीदी को पसंद तो वीडियो को लाइक और मेरे चनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले हलो एव्रिवन कैसे हैं आप लोग तो आए वीडियो को करते स्टार्ट परनास रंधावा और राजुदीदी की वीडियोस टिक टोक से वारल हुई थी और वहीं से लोग इनकी वीडियोस को पसंद करने लगे परनास की बात करें तो परनास पंजाब के तरन तारन से ब्लॉंग करते हैं परनास की फैमली में उनकी ममी पापा के लावा एक सिस्टर है उनकी फैमली बहुती ज़्यादा सपोर्टिंग है बात करें परनास के स्टडी की तो 12 तक ही पढ़ाई उन्होंने पंजाब से ही कम्टीट की है और इसके वादबो कैनेडा चले गए और वहीं से उन्होंने अपना ग्रेजूशन कम्टीट किया तो अब बात कर लेते हैं परनास और राजुदीदी की राजुदीदी जिनकी गरीवी की बज़े से कमेज में शादी कर दी और शादी के बाद उनके तीन तीन बच्चे भी हो गई और उनके हस्बेंडोंने मारते पीटते और बहुत ज़दा ट्रिंक करते जिसकी बज़े से राजुदी ती बहुत ही ज़दा परिशान रहने लगी और ये सब वो कई सालों तक सहती रही लेकिन जब वो ठक गई तो वो सब को छोड़ चाड़के अपने ममी के घर आकर रहने लगी वही राजु एक बहुत जादा गरीब फैमली से ब्लॉंग करती थी जहां पर उनकी ममी दूसरों के घर पे काम किया करती थी और इसके बार राजु ने भी दूसरों के घर पे काम करना सुरू कर दिया और जब राजु परनास के हां काम करने जाती थी उस टाइम परनास टिक टॉक पर वीडियो बनाया करते थी पर परनास की एक भी वीडियो वारल नहीं होती थी और इसके बाद एक दिन परनास ने राजु दीदी से कहा कि क्या वो उनके साथ वीडियो बनाएंगी तो राजु ने हा कर दी इसके बाद परनास ने राजु के साथ एक वीडियो बनाया वही वीडियों का रातो रातेजी से वारल हो गया और साती सा राजु को लोग ट्रोल करने लगे कि लड़का कितना ज़्यादा है और लड़की कितनी बेकार है पर परनास को इन बातों से कोई भी फरक नहीं पड़ा और वो राजु दीदी के साथ वीडियोस बनाते रहे इस दुनिया में लोग चहरे की खूपसूरती को ज़्यादा इंपोटेंस देते हैं पर परनास ऐसे नहीं है उन्होंने राजु दीदी के दिल को देखा जो बहुत ही ज़्यादा प्यारा है परनास ने राजु दीदी का जब हाथ थामा जब वो बिलकुल तूट चुकी थी और इसके बाद इन दोनों की सारे ही वीडियोस वारल होने लगी तो फाइनली अब बात कर लेते हैं राजु दीदी की शादी की परनास ने राजू दीदी की शादी उनके हस्बेंट से क्यों करवाई जो उन्हें मारते पीटते थे राजू दीदी की हस्बेंट जब उन्हें लेने आई तो परनास ने राजू और उनके हस्बेंट की फिर से शादी करवा दी और राजू को समझाया कि वो पूरी तरीके से बदल चुके है पर राजू दीदी अपनी शादी को लेकर बिलकुल भी खुश नहीं थी क्योंकि उनने पता है कि उनके साथ पहले क्या-क्या हुआ है वैसे आपको क्या लगता है परणास ने उनकी दुबारा शादी करके सही किया या गलत कमेंड वाक्स में ज़रूर बताना वहीं हर को ये बात जानता है कि राजु दीती परणास को पसंद करती है और राजु को परणास के सा रहना अच्छा लगता है वैसे आपको क्या लगता है कमेंट वाक्स में जरूर पताना तो आज की वीडियो में बस इतना ही I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया हो ऐसी ही इंटरस्टिंग और नए नए स्टोरी शाने के लिए मेरे चनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले अपने सेजेशन जरूर देना मैं सब के कमेंट्स को रीड करती हूँ थैंक्यू गाइज